पालो में पालो में ये ये हलो फ्रेंड्स वेल्कम बेक टो बाइ चैनल तो फ्रेंड्स कैसे हैं आप सब लोग आप लोग बहुत अच्छे होंगे तो फ्रेंड्स देखिए यहां पर बन रही है मेरी मॉर्णिंग टी और मैंने सोचा आज मॉर्णिंग से ही अपना व्लोग स्टार्ट करती हूं तो छोटा-छोटा कैप्चर करूंगी तो यहां पर देखिए यह पामनी थोड़ा सा डांस कर रही थी तो उसके पापा उसके साथ मस्ती कर रहे थे तो इन तोनों की चलती रहती है ऐसे ही और मैं कप्चर करती रहती हूँ आप लोग को मैं दिखाती रहती हूँ इनकी हरकते तो देखिए पामनी की पापा पामनी की नकल कर रहे हैं सेम टू सेम और यहां पर लेंगा का सॉंग चल रहा है यह देखिए फ्रेंड्स चाए मैंने कहा चलो डाल देते हैं चाए और हम लोग चाए पीने लगे दे तो यहां पर एक कप चाए मैंने ले ली है और husband को मैं देने चाह रही हूँ उनको चाय पीने का मन था तो चाय बना दो चलो उनको चाय दे देते हैं यह देखिए फ्रेंड्स इतना काम बढ़ गया था घर का क्योंकि हमारे AC में थोड़ी सी प्रॉब्लम हो ली थी इसमें से पानी लीक कर रहा था तो इस वज़े से पूरी दिवार में सीलन आ गई थी तो AC सर्विस वाले आये थे AC को निकाल कर फिर पूरा उसके अंदर का सारा ताम जाम निकाल कर देखिए पूरा AC उतार लिया था नीचे और उसको पूरा उतार के सारा कुछ खोल के फिर उसके बाद सारा देखिए कैसे करके इन्होंने किया और हमारी दिवार देखिए पूरी खराब हो चुकी है सिर्फ AC के पानी लीकेज से इसमें कई बार हम ठीक करा चुके हैं जबकि अभी एक साल ही हुआ है इसे लिये हुए और इसमें पता नहीं क्या प्रॉब्लम है जबकि दूसरा जो है उसमें कुछ ऐसा नहीं है वो बहुत अच्छा काम करता है लेकिन ये वाला AC में पता नही क्या प्रॉब्लम हो गई है ये इतनी बार ठीक करा चुके हैं सर्विस सेंटर से सर्विस वाले आते हैं क्योंकि अभी एक साल नहीं हुआ है तो लोग खुद ही बेचते हैं कई बार दिखा चुके हैं और परसनल में भी दिखा दिया है तो अब देखते हैं क्या होता है है ब्याद की ग्रॉफ्प अच्छी होती है और इस वातम में तो वैसी बहुत हो दुद की में ये वाला प्लांट जो है वह खराब हो गया है ओ यह ठीक करने वाला हो रख हैं तो मैंने बारिश में रख力 है देखो क्या होता है और यह देखिए और यह देखिए इसमें यह फूल भी लगा हुआ है और अभी अभी शुरुआत हुई है इसकी यह देखिए अभी अच्छे थे खिले भी नहीं है और बारिश में बहुत अच्छा लग रहा है रात का ताइम है और रात की साढू आीं बारा बज़ रहे हैं और बहुत अच्छी हवा चल रही तो मैंने क्यारू बहुत अच्छी हवा चल रही है क्या रहा है यह क्या कर रहे how laaj । तो देखिये बारिश भी तो दिल किया कि चलो पकोड़े बना लेते हैं क्योंकि होता है जब बारिष वगएरा होती है तब जा रही होता है और इस सीजन में तो मतलब बारिश की मौसम में तो हमेशा ही होता है पकोड़े बनते हैं ऐसा होता नहीं है कि ना बने तो यहां पर मैं बना रही थी पकोड़े थोड़े से बहुत ज्यादा तो नहीं बनाओंगी थोड़ी सी क्वांटिटी में बनाओंगी क्योंकि हजबन है नहीं घर पे और बाहर बैटकर ही खाएंगे पोर्च एरिया में क्योंकि बारिश भी और थी तो अच्छा लगता है तो मैंने का चलो ठीक है जैसे मन करें वैसे खा लेना तो यहां पर देखिए यहां पर पकोड़े त्यार हो रहे हैं तो देखिए फ्रेंड्स यहां पर आया था किचन का और घर का कोई समान तो देखिए जैसे कि डेली में आता है फ्रूट्स वगरा हो गया और थोड़ा सा वैसे नाश्टे का समान था और गरम मसाला था साबुत वाला जो खतम हो गया था वो मंगाया था मैंने क्योंकि मैंने के रख दिया था तो फ्रेंड्स देखिए मैं आज वीडियो अपनी यहीं तक रखूंगी और नेक्स व्लोग आएगा कल तो मैं चलती हूँ बाबाई एंड टेक केर